हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Gmail से अगर आप किसी को कोई मेल सेंड कर रहे हो और आपको देखने को मिल रहा है क्यूड यानी क्यूड, तो इसे आप क्या पढ़ रहे हो क्या नहीं मुझे नहीं पता, क्योंकि थोड़ा मुश्किल है पढ़ने में। यानी इसका मतलब है कि आपका ये मेल गया नहीं है, रुक गया है। तो ऐसा क्यों आ रहा है आइए जानते हैं। देखिए, इसकी कई सारी वजह हो सकती है। सबसे पहला, आपने शायद कई सारे मेल एक साथ भेजे हों, बल्क में आपने 100, 50, 150 मेल भेजे होंगे, इसलिए आपको दिक्कत आ रही है, तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो। अगर ऐसा नहीं है, आपने एक या दो मेल भेजे हैं, तो आप चेक करिए अपना इंटरनेट कनेक्शन। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे फ़ोन में अपना नेट बंद करा है मैंने। आपका नेट अगर बंद है तो नेट चालू करिए और आपकी दिक्कत सॉल्व हो जाएगी। तो मैं अपना नेट चालू करता हूँ, वाईफाई को कनेक्ट कर लेता हूँ। थोड़ा सा वेट करते हैं, वाईफाई कनेक्ट हो रहा है। तो देख सकते हो अब वो दिक्कत अपने आप ठीक हो गई। मेल को रिफ्रेश करिएगा और मेल हमारा सेंड हो गया। तीन डॉट पर जाते हैं और सेंड वाले में जाते हैं, यहाँ पे ये रहा, तो देख सकते हो जा चुका है। अगली चीज़ है, यहाँ पे आप जीमेल ऐप को अपडेट करिए। अगर आपके जीमेल ऐप में कोई नया अपडेट आया है तो जीमेल ऐप को अपडेट कर लीजिएगा और आपकी जो दिक्कत है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी दिक्कत सॉल्व ना हो तो सेटिंग में जाइए, नीचे आइए, आपको मिलेगा ऐप्स, ऐप्स ऑप्शन में जाइए, मैनेज ऐप्स मिलेगा, इस पे आइए। आपको जीमेल यहाँ सर्च करना है या स्क्रॉल डाउन करके ढूंढ लेना है। मैं सर्च करता हूँ डायरेक्ट ताकि आपका समय ख़राब ना हो। यहाँ पर आपको मिलेगा स्टोरेज, इस पे आइए, क्लियर डेटा करिए और क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। चिंता ना करें, कोई फाइल डिलीट नहीं होएगी। ओके कर दीजिए। थोड़ा सा वेट करिए और जीमेल ऐप को दोबारा ओपन करिए और यहाँ पे गॉट it पे टच करिएगा और यहाँ पे ये सब पेज आ जाएगा। तो टेक मी टू जीमेल पे टच करिएगा और आपकी जो दिक्कत है वो सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पे आप इस पेज को रिफ्रेश कर दीजिएगा और चेक कर लीजिएगा कि दिक्कत ठीक हुई कि नहीं। तो आप देख सकते हैं दिक्कत ठीक हो चुकी है। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।